Hello students, welcome to our online classes. Myself Shivu Dikshit. Today I am going to teach you mathematics of standard exercise 6B. Okay, exercise 6A we have completed in two part. Okay, part A and part B. Now we have to complete exercise 6B. Until now if you have not completed your homework then please send me. Okay, so देखिए यहाँ पे आपको इस एक्सरसाइज में हमें मल्टीप्लाई सीखना आपको, ठीक है ना। जब आपके पास कांस्टेंट और वेरिएबल दोनों मौजूद हो, ठीक है ना। जैसे कि कांस्टेंट आपको पता है सिक्स फाइव जो काउंटिंग नंबर्स होते हैं सबके सब क्या होते हैं, कांस्टेंट होते हैं। और वेरिएबल में जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ जिनके मान फिक्स नहीं हो, ठीक है ना, ये सब वेरिएबल्स हैं। तो इसमें एक्चुअली हम मल्टीप्लाई करते कैसे हैं मैं आपको सिखा रहा हूँ। यहाँ पे दो टर्म गिवन है और फिर यहाँ भी दो टर्म गिवन होता है, ठीक है। और ये ब्रैकेट के अंदर है आपको मेंशन, और हमें मल्टीप्लाई करना है। इसका मतलब ये हुआ कि आप इस टर्म से पहले इन दोनों टर्म को मल्टीप्लाई करोगे और फिर इस टर्म से आप इन दोनों टर्म को मल्टीप्लाई करोगे। ये इसका बेसिक लॉजिक है। इस एक्सरसाइज में टोटल I think twenty या ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हैं। मैं इसमें से जो जो डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स के पाँच या छः क्वेश्चन उनको प्रैक्टिस करवा दे रहा हूँ। बाकी आप होमवर्क में खुद से प्रैक्टिस करोगे, बना के सेंड करोगे, और अगर कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो आप विदाउट हेजिटेशन मुझसे पूछ सकते हो। ओके, तो देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा। इसमें हमें क्या करना है, पहले हम फाइव एक्स के साथ इसको मल्टीप्लाई करेंगे, यानी पहले हम क्या करेंगे, लिख लेंगे five x into three x plus four, ये हमारा रूल है। फिर ये देखिए प्लस सेवन है तो यहाँ पर लिखेंगे हम प्लस सेवन और फिर इस पूरे टर्म से मल्टीप्लाई कर देंगे, that is three x plus four से, और ब्रैकेट बंद कर देंगे। अगर यहाँ पे माइनस का सिंबल होता है ना, माइनस सेवन, तो हम भी यहाँ पे माइनस सेवन ही मेंशन करते। तो देखिए अब यानी फाइव एक्स इसको मल्टीप्लाई करेगा तो फाइव थ्री जा that is fifteen x x square, यानी five x into three x. तो देखिए फाइव थ्री जा fifteen and x into x that is x x square. तो यहाँ पे हो गया आपका फिफ्टीन एक्स एक्स स्क्वायर। अब फाइव एक्स फिर फोर से मल्टीप्लाई करेगा, then five x into four, then this will be twenty x हो गया। बीच में प्लस का सिंबल तो प्लस ट्वेंटी एक्स हमने यहाँ पे मेंशन कर लिया। फिर देखिए प्लस फोर है यहाँ पे, सॉरी प्लस सेवन है, ये थ्री एक्स को मल्टीप्लाई करेगा तो सेवन थ्री जा twenty one x and seven four जा ट्वेंटी एट। ओके, अब इसमें हम करते क्या है, प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी, जो कि मैं आपको कितनी बार बता रखा हूँ, ठीक है। इसमें जो एक्स एक्स स्क्वायर का टर्म है इसको अलग कर लेंगे, एक्स वाले टर्म को एक साथ सॉल्व कर लेंगे। देखिए ट्वेंटी एक्स और ट्वेंटी वन एक्स दोनों मिलकर फोर्टी वन एक्स हो गया, और इस कांस्टेंट टर्म को अलग कर लेंगे, ये हमारा इस तरह से आंसर हो गया। और जब हम इसको फिर से फैक्टराइज करेंगे ना तो हमारा यही रिजल्ट आने वाला होता है, ठीक है ना। ये कन्वर्स होते हैं एक दूसरे के। इसको हमने एक्सपेंड किया तो ये आ गया, इसको जब फैक्टर निकालेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से बनते हैं। अच्छा, जैसे एक देखिए माइनस का सिंबल है, इसको देख लेते हैं। यहाँ पे हम करेंगे पहले four x into x minus six, बीच में प्लस नाइन है तो plus nine into x minus six. अब सॉल्व कर लीजिए, four x into x that is four x x square, और ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर एक्स, ये हो जाएगा प्लस नाइन एक्स और माइनस फिफ्टी फोर, क्योंकि नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर और प्लस माइनस माइनस।
अब आप क्या करोगे, इसको तो आप एग्जैक्ट रखोगे, इस एक्स वाले टर्म को आप एक साथ सॉल्व कर लो, जो भी आप देख लो 24 में से 9 जाएगा डेट will be 15, और 24 बढ़ा तो माइनस फिफ्टीन और माइनस फिफ्टी फोर का माइनस फिफ्टी फोर। तो इस तरीके से आप इन सभी क्वेश्चंस को वेल पैटर्न में सॉल्व कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 3 भी आप सॉल्व कर लोगे, 4 5 सभी एक ही पैटर्न पे देखिए, 6 7, अब यहाँ पे एम आ गया, एन आ गया, तो डरने की कोई नीड नहीं है। यहाँ पे एम एन है तो दो अलग अलग टर्म आ गए, तो देखिए इसको मैं एक बार सॉल्व कर लेता हूँ। ये थ्री एम पहले इस सबको मल्टीप्लाई करेगा, यानी three M into two M minus three N और माइनस फोर एन, तो माइनस फोर एन और फिर ये टर्म से मल्टीप्लाई करेगा, ठीक है ना। इसको आप सॉल्व कर लो, ये देखो थ्री एम और टू एम मल्टीप्लाई करेगा, three M into two M, this will be three to जा सिक्स एम स्क्वायर, तो ये सिक्स एम स्क्वायर, और ये देखिए थ्री थ्री जा minus nine M into N, तो यहाँ पे देखिए एक्चुअल में क्या आया, थ्री एम को इन मल्टीप्लाई करना माइनस थ्री एन से, then three three जा नाइन और एम एन मल्टीप्लाई करेगा तो एम एन और ए माइनस, तो माइनस नाइन एम एन हो गया। फिर जब ए मल्टीप्लाई करेगा तो एट फोर टू जा एट एन एम, क्योंकि एन इंटू एम, और ये हो जाएगा minus minus plus four three जा ट्वेल्व एन स्क्वायर। अब आप सिक्स एम स्क्वायर को एक साथ रख लिया आपने, ट्वेल्व एन स्क्वायर को एक में कर लिया और एम एन वाले टर्म को एक साथ सॉल्व कर लिया, नाइन और एटीन सेवनटीन एम एन हो गया। देखिए एम एन दोनों में इसलिए दोनों ऐड हुए हैं, अगर एक में एम रहता एक में एन एम रहता तो ऐड नहीं होते, क्योंकि ये प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी को फॉलो नहीं कर रहे हैं। और पीछे की चार पांच वीडियो में मैं कंटिन्यूसली प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के बारे में वेल डिस्कस किया हूँ। अगर आपको प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी क्लियर नहीं हो रहा तो आप पीछे की वीडियोज़ को देख लो, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी ये बोलता है कि एक्स को एक्स के साथ ही ऐड करेंगे, एक्स एक्स स्क्वायर के साथ इसको ऐड नहीं करते हैं। ऐसे भी बहुत सारी कंडीशन है जो मैं, जो कि मैं पीछे डिस्कस कर रखी है मैंने। अब ये देखिए, इसमें आपको डरने की कोई नीड नहीं है। इस फर्स्ट टर्म से हम पहले मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस ए को, फिर इस सेकेंड टर्म से हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, और हमने यही किया है यहाँ पे। एक्स एक्स स्क्वायर एक्स से मल्टीप्लाई करेगा एक्स क्यूब हो जाएगा, एक्स एक्स स्क्वायर ए से मल्टीप्लाई करेगा एक्स एक्स स्क्वायर ए हो गया, फिर ए स्क्वायर एक्स से करेगा एक्स ए स्क्वायर और ए क्यूब हो गया। अब प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी को फॉलो कर लीजिए, एक्स क्यूब ए क्यूब अलग हो गए और यहाँ भी अलग अलग है, तो इसमें कहीं भी एडिशन सब्ट्रैक्शन नहीं होगा। यहाँ पर देखिए एक्स एक्स स्क्वायर ए है और एक है एक्स ए स्क्वायर, तो सब के सब डिफरेंट टर्म है, तो ये ना तो ऐड होंगे ना तो सब्ट्रैक्ट होंगे, हमारा आंसर यही हो जाएगा। आप इन दोनों को ऐड मत कर लेना, क्योंकि देखिए यहाँ पे एक्स एक्स स्क्वायर और यहाँ पे एक्स है, तो कभी ऐड हो ही नहीं सकते। यहाँ पे ए है, यहाँ पे ए स्क्वायर होती है, कभी ऐड हो ही नहीं सकते या सब्ट्रैक्ट हो ही नहीं सकते हैं, ठीक है ना। सिमिलरली आप 9 10 इन सभी क्वेश्चंस को ईजिली सॉल्व कर सकते हो। देखिए सारे के सारे इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं all are only multiply. Okay, इस टर्म को देख लेते हैं ज़रा। ये टर्म आपके लिए मे बी डिफरेंट है और मे बी आपको टफ लगे, बट ये टफ बिल्कुल भी नहीं है। आपको करना क्या है, पहले एक्स पे पावर फोर से इसको मल्टीप्लाई कर लेना है। देखिए एक्स पे पावर फोर से हमने इसको मल्टीप्लाई कर लिया, फिर plus one by x power four से आपको इसको मल्टीप्लाई करना है, यहाँ पर हमने मल्टीप्लाई कर लिया। कैसे करेंगे देख लीजिए ज़रा।
एक्स पे power four into x, x पे पावर फोर इंटू एक्स, ये तो वही हो जाएगा एक्स पे पावर फाइव, लेकिन यहाँ पे एक टर्म देखिए एक्स पे पावर फोर इंटू एक्स हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है ना। अगेन एक्स पे पावर फोर इससे मल्टीप्लाई करेगा तो क्या हो जाएगा, एक्स पे power four into one by x. तो हमने अगला टर्म यहाँ पे ये मेंशन कर दिया है एक्स पे पावर और four into one by x, ठीक है ना। ए, अब उसके बाद से देखिए यहाँ पे one by x power four into x है तो हो जाएगा one by x power four into x. तो हमने यहाँ पे ये मेंशन कर दिया that is one by x into one by x power four. देखिए यहाँ पे मल्टीप्लाई में, uh, here one minute stay, that is one by x power four into x, ये वाला टर्म है, देखिए ये वाला टर्म, ओके। और again one by x power four multiply कर देगा वन बाई एक्स से, तो one by x power four into one by x हो गया। अब इसमें कुछ टर्म कैंसिल भी होंगे, आप उनको ना कैंसिल कर सकते हो because सभी के सभी, अ, मल्टीप्लाई में इधर देख लो ए मल्टीप्लाई में और इधर ए मल्टीप्लाई में, बीच में एडिशन का सिंबल है, तो आप इस टर्म को अलग सॉल्व कर लो, इस टर्म को अलग सॉल्व कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे एक्चुअल में हो क्या जाएगा आपका, ए एक्स और ए एक्स क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अगर आप कैंसिल करो तो समझते चलिए रियल में आपका यही होने वाला है। तो ए दोनों बच गया, तो x power four into x that is x power five हो गया यहाँ पे, ठीक है ना, ओके। अच्छा अब देखिएगा इधर वाले टर्म को जरा हम अगर सॉल्व करते हैं, इस टर्म को मतलब इधर को, इस प्लस के इस साइड वाले टर्म को, ठीक है। तो वन मिनट मैं थोड़ा पेन चेंज करता हूँ आपके लिए। देखिए डिफरेंट वे में ए आपका दोनों मल्टीप्लाई करेगा तो सॉरी थोड़ी जुकाम हो गई है एक्चुअली, सो सॉरी। Here देखो आप x power four into x that will be x power five. अब हमारे पास ए टर्म बचे हैं, तो देखिए एक्स पावर फोर और एक्स है, तो एक एक्स इसके एक एक्स को कैंसिल कर देगा, यहाँ पे एक्स क्यूब बच जाएगा केवल। जैसे एक्स पावर फोर है और इंटू वन बाई एक्स है, इसका मतलब क्या हुआ कि x into x into x into x into one by x, तो एक एक्स मर गया तो एक्स का क्यूब ही बचेगा ना। तो यहाँ पे हमने कर दिया एक्स का क्यूब, यानी एक्स पे पावर फाइव हो गया और इसको इसने सॉल्व करके एक्स का क्यूब लिख लिया। अब आइए इधर, तो a x a x cancel, okay. अब बचे हुए टर्म्स आपके जो हैं वो क्या हो जाएंगे, ये सॉल्व कर लेना आपको, ठीक है ना। तो देखिएगा ध्यान से, अगर आप इसको केयरफुली एब्जॉर्ब करो, यहाँ पे प्लस का सिंबल यानी ये टर्म अलग हो गया और ये टर्म अलग, तो यहाँ पे देखिए a one by x power four और यहाँ पे one by x power four और ए एक्स एक्स, दोनों अलग अलग टर्म, यहाँ पे एक्स एक्स, यहाँ भी बीच में प्लस है, सॉरी आप इसको कैंसिल नहीं कर पाओगे। देखो यहाँ भी प्लस है ना, तो ए एक्स एक्स कैंसिल होने वाला नहीं है because बीच में क्या है, प्लस है। तो जब प्लस है तो आप इसको सॉल्व करोगे, इस वाले मल्टीप्लाई को, ए को, तो ए कट के वन बाई एक्स क्यूब हो जाएगा, ओके। और जब आप इसको सॉल्व करोगे ना इसको, तो one by x power four और ए वन बाई एक्स पावर वन है, तो हो गया एम वन बाई एक्स power five, जो कि यहाँ पर निकल करके आ गया। इसको आप केयरफुली एक बार फिर से देख लो। आपको पता है ना, अगर two into two plus two है, जैसे अगर two into one by two plus two है, तो आप इस टू को इस टू से नहीं कट कर सकते हो, इस टू को कट कर सकते हो, ये प्लस है बीच में, ये आपको, अ, शुरू में सिखाया गया होगा I think, स्टैंडर्ड फिफ्थ सिक्स में। तो देखिए यहाँ पे एक प्लस है तो ये टर्म अलग हो गया, ये टर्म एक का है, तो ये दोनों की करेंगे तो एक्स पावर फाइव हो गया और एक क्यूब एक्स क्यूब हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ भी प्लस है, यानी ये टर्म एक है इतना, तो a one by x power four का मतलब चार एक्स है यहाँ पे इंटू एक्स, तो एक एक्स काट देगा तो वन बाई एक्स का क्यूब हो गया, तो यहाँ पे आ गया वन बाई एक्स का क्यूब। और फिर यहाँ पे सॉल्व करना मैं, तो one by x power four है इंटू वन बाई एक्स है, तो देखिए बेस से में पावर ऐड हो जाएगा तो एक्स पावर फोर और वन एक्स पावर फाइव हो गया। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। फिर यहाँ पे नो मैटर, इससे इसको मल्टीप्लाई करो, फिर इस थ्री से इसको मल्टीप्लाई करो, जो आएगा आपका रिजल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसमें जितने भी क्वेश्चन है देखो सब एक पैटर्न पे वेल डिफाइंड सीरीज है, इनको आप बना सकते हो, कहीं से भी कोई आपको डाउट नहीं होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप विदाउट हेजिटेशन एनी टाइम मुझसे कमेंट करके कॉल करके पूछ सकते हो, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। अब यहाँ पर थ्री डिजिट्स के हैं तो इसमें भी इशू नहीं है। आप क्या करोगे, पहले इस एक्स स्क्वायर से इस पूरे को मल्टीप्लाई करोगे, फिर इस माइनस एक्स के द्वारा इस पूरे को मल्टीप्लाई करोगे, फिर इस माइनस वन के द्वारा इस पूरे को मल्टीप्लाई करोगे और सॉल्व कर लोगे प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी को फॉलो करते हुए। मतलब एक्स पावर फाइव को आप एक्स पावर फोर के साथ ऐड नहीं करोगे, ये सिमिलरिटीज़ होनी चाहिए। Okay, I hope that you have understood, but if you have any doubt then you can ask me. Okay, thank you.